Hello students, welcome to my channel online computer classes. इसमें लास्ट टाइम हमने चैप्टर सेकंड पढ़ा था कंप्यूटर लैंग्वेज, उसके बारे में मैंने आपको बताया था वो क्या होती हैं, किस टाइप से होती हैं और उनके एडवांटेज डिसएडवांटेज क्या होते हैं, कंपाइलर, इंटरप्रेटर, ठीक है, इन चीज़ों के बारे में बताया था और हमारी एक्सरसाइज पेंडिंग थी। तो आज इस एक्सरसाइज को आप करें, इसको देखें, एमसीक्यू जो क्वेश्चन है उसकी आंसर की मैं आपको दे रहा हूँ। इसका आप स्क्रीनशॉट ले लें और स्क्रीनशॉट लेकर को इसको री-, रीड कर सकते हैं, राइट कर सकते हैं, ठीक है। और ये इसके वो सारे के सारे क्वेश्चन हैं जो लास्ट टाइम मैंने आपको करने को कहा था। इसको आप एक बार अच्छे से ध्यान से देख लें और इसको याद करें और दोबारा से अगर एक बार इसको दोबारा से वो पिछले वाली वीडियो देख के और इसको अपने आप सबसे पहले अपने आप करने की कोशिश किया करें, ठीक है। उससे आपके रिवीजन अच्छा हो जाएगा और आपको याद भी ईजिली हो जाएगा, ठीक है। ओके, चलो अब बात करते हैं हमारे अगले चैप्टर की, जो है हमारा mail merge and tables in M S Word. सबसे पहले हमारा जो मेल मर्ज इसमें हम पढ़ेंगे, मेल मर्ज क्या होता है, ठीक है, इसके बारे में हम पढ़ेंगे। और इसके ये जो इसमें टाइप्स हैं, इसके, इसके मेल मर्ज के लिए हमें किन किन चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है, उसके बाद मेल मर्ज क्रिएट करने के लिए क्या-क्या चीज़ों की हमें ज़रूरत पड़ती है, कैसे हम स्टेप्स करेंगे, उस बारे में आज हम इसको कवर करेंगे, ठीक है। तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं मेल मर्ज की। Mail merge, consider following situation which makes you realize the need of mail merge. You are celebrating your birthday and you want to send invitation letter to your friends and relatives. You would like each letter to have your friend names and address on it. What would you do? Type out all letter one by one, or would you rather use a facility that you will allow you to a same birthday invitation text with the name and address of your all friends and relatives so that a separate invitation is created? देखिए, मेल मर्ज बेसिकली क्या होता है, इसने एक छोटा सा एग्जांपल देके हमको बताया है कि सपोज़ करो आपका बर्थडे है या मैरिज है, तो आप क्या करते हैं, एक नॉर्मली लेटर को राइट करते हैं अपने रिलेटिव्स को, ठीक है, और उस लेटर को राइट करके आप क्या करते हैं, या तो हर एक के लिए आप लेटर बनाएँ, हर एक के लिए अलग-अलग से लेटर लिखें और आप उनको सेंड कर दें, या फिर आपके पास एक ऐसी फैसिलिटी हो कि आपने एक नॉर्मल लेटर बनाया, उसमें आपने सभी को लेटर लिखा और वो पोस्ट कर दिया, एक सेम ही लेटर आपने सभी को पोस्ट कर दिया। उस फैसिलिटी को हम क्या बोलते हैं, उसको मेल मर्ज बोलते हैं कि हमने एक ही लेटर को अलग-अलग लोगों के पास उस कंटेंट को सेंड कर दिया, फॉरवर्ड कर दिया, ठीक है। वो कैसे होगा, अब इन इसके बारे में हम आगे हर एक को स्टेप बाय स्टेप डिस्कस करेंगे, ठीक है। देखिए इसमें यहाँ बताया गया है, यहाँ पे if you have the name and address of 150 clients you can either type 150 letter और type one letter and use mail merge to combine it with your 150 address to create 150 letter. कि आपके पास अगर सपोज करो 150 एक लिस्ट है, ठीक है, आपके पास सपोज करो एक लिस्ट है, उस लिस्ट में आप क्या करते हैं, उस नॉर्मल लिस्ट को आपने एक जिसमें आपका एड्रेस है, ठीक है, उस एड्रेस लिस्ट में वो कंटेंट दिए हुए हैं, वो सारे के सारे यूज जितनों को आपने लेटर सेंड करना है, और एक आपके पास लिस्ट है जहां जो वो आपने कंटेंट तैयार किया है जिसमें आपने लेटर इनविटेशन के लिए इनविटेशन लेटर लिखा है, ठीक है, और इन दोनों की ज़रूरत पड़ती है। और इससे आप सिंगल ये एक सिंगल लेटर लिखकर इन 150 लोगों को इस लेटर से, मतलब इनके एड्रेस यहाँ पे वन बाय वन प्रिंट होते जाएंगे ऑटोमेटिकली जिस जिसको आप सेंड करोगे, और उस एक ही लेटर को आप 150 लोगों के पास सेंड कर देंगे। Mail merge has three components. Mail merge के तीन कंपोनेंट्स हैं, इनकी बात करते हैं। सबसे पहला है मेन डॉक्यूमेंट। देखिए इनके आधा तो इनके नाम से ही पता चल जाता है, जहां इसने लिखा है कि मेन डॉक्यूमेंट। अब सपोज करो आपने किसी को लेटर लिखना है, राइट करना है, तो आपका मेन डॉक्यूमेंट, मेन कंटेंट क्या है, जो आपने राइट किया है, जो आपने मान लो इनविटेशन लेटर है, तो वो जो इनविटेशन लेटर आपने राइट किया है वही तो आपका मेन कंटेंट है।
ठीक है। और जो वो कंटेंट राइट किया उसी को हम क्या बोलते हैं, मेन डॉक्यूमेंट बोलते हैं। Main document is your starting point of your mail merge procedure. Mail merge का सबसे पहला पॉइंट है आपका main document. The main document can be a letter, envelope, email, label और डायरेक्टरी। ये कोई आपका लेटर, एनवलोप हो सकता है, ईमेल हो सकता है, या कोई लेबल या डायरेक्टरी हो सकती है, ठीक है। It contain content that is to be identical in each copy such as the main body of the text. ये आपका वो मेन लेटर है जो आप हर एक व्यक्ति को आप सेंड करना चाह रहे हो। मेन डॉक्यूमेंट आपका वो आइडेंटिकल इन ईच कॉपी, जो जिसको आप हर एक व्यक्ति को सेंड कर रहे हैं, ठीक है, वो आपका मेन पार्ट है जो आपका मेन डॉक्यूमेंट है। सेकेंडली हम बात करते हैं डाटा सोर्स। डाटा सोर्स क्या होता है? अब देखिए, अब आपके पास जो लेटर है वो तो आपने राइट कर दिया, ठीक है। अब ये सेंड किन को करना है, ये सेंड भी तो हमको अलग-अलग लोगों के पास करना है। एक ही लेटर है ये हमारे पास, और आपको डेढ़ सौ लोगों के पास अगर सेंड करना है, उससे पहले आपको क्या पता होना चाहिए, उन लोगों का एड्रेस जो आपके पास होना चाहिए, ठीक है, उनका एड्रेस आपके पास होना चाहिए अवेलेबल, तभी तो जाके आप इस लेटर को उन सभी लोगों के पास सेंड कर पाओगे, है ना। तो data source is a file. Data source क्या है, एक फाइल है that contain the address list to merged into a document, जो कंटेन करके रखती है वो सारे के सारे डॉक्यूमेंट्स को जो आप उस, जो आपका मेन मर्ज मेन डॉक्यूमेंट है उसके साथ अटैच करके उन लोगों को, उन रेसिपिएंट्स को भेजना चाह रहे हो उस लेटर को, ठीक है। उसके बाद आता है हमारा मर्ज डॉक्यूमेंट। अब मर्ज डॉक्यूमेंट क्या होता है? A merge document is a document created by merging of the main document and an address list. जब आप इस एड्रेस लिस्ट को, इस एड्रेस लिस्ट जो आपके पास थी और आपका जो मेन डॉक्यूमेंट था, उन दोनों को आपने कंबाइन कर दिया, मतलब इस लिस्ट को आपने मर्ज कर दिया इन दोनों को, ताकि इसके अंदर जितने भी लोग हैं उनके पास ये लेटर सेंड हो जाए, उसी को हम क्या बोलते हैं, मर्ज्ड डॉक्यूमेंट बोलते हैं, ठीक है। अब वो कैसे होता है, हम इसको स्टेप बाय स्टेप करेंगे। क्रिएटिंग मेल मर्ज, अब आपको मेल मर्ज क्रिएट करना है, उसके लिए क्या करना पड़ेगा? सबसे पहले कुछ आपके पास this can be created from a new blank template और एग्जिस्टिंग डॉक्यूमेंट। आपको अगर मेल मर्ज क्रिएट करना है जो आपके पास मेन डॉक्यूमेंट है, या तो आपको ब्लैंक डॉक्यूमेंट, नया कोई डॉक्यूमेंट बनाना है, या कोई आपके पास टेम्पलेट्स हैं, ठीक है, या आपके पास कोई टेम्पलेट हो, या कोई पहले से बनी कोई फाइल हो सकती है, आप उसको इसमें ले सकते हैं, ठीक है। उसके बाद हम क्या करेंगे, सबसे पहले क्रिएट द मेन डॉक्यूमेंट. पहला स्टेप क्या रहेगा हमारा? सबसे पहला स्टेप रहेगा write all the text, add necessary formatting and other fancy elements. Basically you are, you are just making the enhancing part of the document. सबसे पहले आप क्या करेंगे, राइट ऑल द टेक्स्ट, वो सारे के सारे टेक्स्ट हैं जो आपने राइट कर लिया आपके अपने फैंसी फॉर्मेट के अंदर। उसके अंदर बाद आप क्या करोगे, choose letter option from starting mail merge drop down list under the mailing tab. सबसे पहले जो आपने माइक्रोसॉफ्ट वर्ड ओपन करके रखा है उसके अंदर आपने एक लेटर राइट कर लिया। उसके बाद आप क्या करोगे, choose letter option from starting mail merge. आपने जैसे ही फाइल पे क्लिक किया तो आपके पास ये सारे के सारे स्टार्टिंग मेल मर्ज का जो ये हमारा ऑप्शन है, इसके अंदर हम क्या करेंगे, जो इस रिबन के अंदर जितने जितने जैसे ये वाइट इंसर्ट फील्ड है, ठीक है, इस तरह से हमारे अलग-अलग ये फील्ड मिलेंगे हमको। उसमें हम क्या करेंगे, सबसे पहले हम, हमने क्लिक किया फाइल पे और उसके बाद मेलिंग्स पे हमने क्लिक किया, और जैसे ही उस पर क्लिक किया हमारे पास ये जो आपको येलो कलर का यहाँ पे दिखाई दे रहा है स्टार्ट मेल मर्ज, ये ऑप्शन आपको दिखाई देगा, ठीक है। इस ऑप्शन में आप क्या करेंगे, इस पे क्लिक करेंगे और जो ये छोटा सा एरो जो मैं आपको जूम करके दिखा रहा हूँ, तो जो ये छोटा सा एरो आपको दिखाई दे रहा है इसको हम बोलते हैं ड्रॉप डाउन एरो, ठीक है। ड्रॉप डाउन एरो का मतलब है जैसे ही हम इस पर क्लिक करेंगे तो इसके नीचे एक लिस्ट बन के हमारी आ जाएगी, ठीक है, उसको हम बोलते हैं ड्रॉप डाउन एरो। आपने इस पे क्लिक किया, उसके बाद हम क्या करेंगे, choose type new list option from select recipient drop down list, a new address list dialog box will appear on the screen, जैसा कि आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है। उसके बाद आपने क्या किया, सेलेक्ट रेसिपिएंट पे क्लिक किया आपने सेलेक्ट रेसिपिएंट पे क्लिक किया और आपने क्या किया, इसमें जैसे ही ड्रॉप डाउन एरो पे क्लिक किया तो आपके पास ऑप्शन आ गए। इन ऑप्शंस में से आपने टाइप न्यू लिस्ट, अगर आपके पास आप नई कोई लिस्ट बनाना चाह रहे हैं, मान लो सपोज करो आपको नई लिस्ट बनानी है, यहाँ पे file, last name, user name, जो भी आप एग्जिट अपने रिगार्डिंग जो भी बनाना चाहते हैं वो बना सकते हैं। अगर आपके पास ऑलरेडी आपने बना के रखी है तो आप सेकंड ऑप्शन को चूज करोगे, ठीक है। और सेलेक्ट फ्रॉम आउटलुक कॉन्टैक्ट, या आपके पास अलग से फाइल है तो आप वहाँ से भी चूज कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद note, you can customize the field name and add और डिलीट इन द फील्ड. इसमें आप कस्टमाइज कर सकते हैं इसके अंदर, जैसे कि मैंने बताया अगर आप अपने रिगार्डिंग बनाना चाहते हैं तो, ठीक है। सेकंड पार्ट हमारा है क्रिएटिंग डाटा सोर्स। अब डाटा सोर्स मैंने बताया था कि उन लोगों की लिस्ट कि जहाँ जिन जिन लोगों को आपको डाटा सेंड करना है, उसके लिए आप जैसे ही वो न्यू एड्रेस लिस्ट मैंने अभी यहाँ दिखाया था, ये हमारी न्यू एड्रेस लिस्ट बनेगी। इसके अंदर आपको क्या फिल करना पड़ेगा, इसके अंदर आप अपने रिगार्डिंग अपने नेम जो भी है आप देना चाहते हैं, जो भी रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग आप उन फील्ड्स को बना सकते हैं। जैसे कि यहाँ पे इस फाइल में हमने बना दिया है, ठीक है। ये तीन एंट्री हमने दे दी है इसमें, नरेश, रोहिणी, ठीक है, इस तरह से, और रोशन। ये हमने एक एड्रेस लिस्ट बना दी है। उसके बाद आपने क्या किया, इसके ओके बटन पे हमने क्लिक कर दिया और save address list dialog box will appear. Select the file location and enter the file name by clicking on save button. जैसे ही आपने ओके किया, यहाँ पे सेव बटन के लिए ये एक दूसरा डायलॉग बॉक्स अपीयर हो जाएगा स्क्रीन पे, और तभी आप क्या करोगे, इस जो ये स्क्रीन पे अपीयर हुआ है इस पे आप कोई भी नाम दे सकते हैं। हमने एड्रेस लिस्ट लिख दिया है और हम इसको सेव कर देंगे, ठीक है। जैसे यहाँ पे सेव पे हम क्लिक करेंगे ये सेव हो जाएगा। उसके बाद मर्ज द डॉक्यूमेंट. अब उन डॉक्यूमेंट्स को हमने दो, देखो सबसे पहले हमने कोई लेटर राइट किया, उस लेटर को राइट करने के बाद वो हमारा जो लेटर राइट किया वो हमारा मेन डॉक्यूमेंट हो गया। उसके बाद हमने एक लिस्ट बनाई, रेसिपिएंट लिस्ट, ठीक है, और उस लिस्ट में हमारा क्या था, उस लिस्ट में हमने क्या किया, वो जितने भी लोगों को हमने सेंड करना था वो बना ली, वो हमारा डाटा सोर्स हो गया। उसके बाद हम बात करते हैं मर्ज द डॉक्यूमेंट, मतलब उनको मिलाना है, मिक्स करना है। क्या कैसे करेंगे, insert all the field one by one At the respective place from the insert merge field drop down list in right insert field group under the mailing tab. आप क्या करेंगे, सबसे पहले मेलिंग टैब में आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है, यहाँ पे इंसर्ट मर्ज फील्ड, हम इंसर्ट मर्ज फील्ड पे क्लिक करेंगे। इससे क्या होगा कि आपसे ये पूछ रहा है कि आपको जो एड्रेस है, एड्रेस में क्या-क्या फील्ड आपको चाहिए, जो आप डाटा सोर्स है, डाटा सोर्स से आप क्या-क्या लेना चाहते हैं, उसका नाम चाहिए आपको, उसका लास्ट नेम चाहिए, उसका एड्रेस चाहिए, सिटी और स्टेट चाहिए, या सारे के सारे जो भी आपने रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग अगर आपने अलग बनाए हैं तो वो आप बना सकते हैं। वो सारे के सारे जो भी आपने डाटा सोर्स में बनाए वो यहाँ पे आ जाएंगे, वो शो हो जाएंगे, ठीक है। और यहाँ पे उन उनको आप सिलेक्ट करते चलेंगे, वन बाय वन आप इनको सिलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद select edit individual document option and finish and merge drop down list and finish group under the mailing tab. आपने इसको क्या किया, इस उस उन चीज़ों को सिलेक्ट करने के बाद आप क्या करेंगे, फिनिश मर्ज, यहाँ पे फिनिश मर्ज पे गए और यहाँ पे आपने एडिट इंडिविजुअल डॉक्यूमेंट पे क्लिक किया और जैसे ही आपने उस पर क्लिक किया, एक ये जो यहाँ पे merge to the new document है, ये डायलॉग बॉक्स अपीयर हो जाएगा और आपके पास ऑप्शन आएगा कि आप सभी को भेजना चाहते हैं, वो जो लिस्ट है आपका ड्रॉप, जो आपका डाटा सोर्स है उसमें से आप जितने आपने तीन लोग, जैसे हमने तीन लोग लिए थे, रोशन लिया था, रोहन लिया था, या उन सभी के पास भेजना चाहते हो, या करंट रिकॉर्ड जो आपने ओपन किया हुआ है किसी का उसके पास भेजना है, या जैसे सीरियल नंबर है उसमें फ्रॉम यहाँ से यहाँ तक भेजना है, तो आप किसी भी तरह से आप इसको कर सकते हैं। तो जैसे हमने नाम लिए थे, जैसे यहाँ पे नाम आ जाएगा मिस्टर रोहुजा, वो उसका एड्रेस आ गया, ठीक है। ये चीज़ें आपकी यहाँ पे लिखी मिलेगी, ठीक है। ये जो हमने to first name last name ये हमने दे रखा है, ये सारा का सारा जैसे ही उसके पास पहुँचेगा यहाँ उसको अपना नाम लिखा मिलेगा। उसके बाद the document will be merge in a new document, और वो डॉक्यूमेंट हमारा मर्ज हो गया। और जब उसके पास वो लेटर जाएगा वो कैसे जाएगा, वो इस तरह से जाएगा, यहाँ पे आपको शो हो रहा है, जैसे उसका एड्रेस है और नेक्स्ट रमेश कुमार है, और मॉडल टाउन पानीपत हमने इसको भेजा है, हरियाणा का है वो सब, इस तरह से तो वो लेटर उसके पास भेज भेज दिया जाएगा। तो इसमें हमको लेटर को बार बार रिपीट नहीं करना पड़ता, बार बार राइट नहीं करना पड़ता और एक ही बार राइट करके हम इस डॉक्यूमेंट को हम हज़ारों लोगों के जितने भी आप चाहते हैं उन लोगों के पास आप भेज सकते हैं। इसमें हमको सिर्फ एक डाटा सोर्स चाहिए होता है और एक मेन डॉक्यूमेंट जो लेटर हमको सेंड करना है, उन दोनों को मर्ज करके हम इसको सेंड कर सकते हैं। नेक्स्ट है हमारा टेबल, ठीक है। टेबल के बारे में हम नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे। अगर आज की वीडियो आपको अच्छी लगी है तो इस वीडियो को लाइक करना, और जो मैं बार-बार आपको बताता आ रहा हूँ कि इस वीडियो को आप सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना, क्योंकि इससे क्या होगा, यहाँ पे अगर आपका जो वीडियो के नीचे एक रेड कलर के अंदर आपको लिखा मिलता है सब्सक्राइब बटन, अब अगर वो आपको लिखा मिल रहा है रेड कलर में तो आप उसके ऊपर टिक कर लें तो वो हिडन हो जाएगा, वाइट कलर से के अंदर हो जाएगा। तो उससे ये चैनल आपका सब्सक्राइब हो जाएगा और जो भी वीडियो आपकी हम हम नहीं बना रहे हैं वो डायरेक्ट नोटिफिकेशन आपके पास डायरेक्टली ही पहुंच जाएगी। ठीक है, तो आज के लिए इतना ही। ओके।